दो हज़ार एक में मैं फ्रीलांसर हुआ करता था। अब लोगों की देखा देखी मैंने भी सिक्योरिटी के चक्कर में जॉब पकड़ ली। अब प्राइवेट जॉब में सिक्योरिटी तो खैर क्या ही मिलनी थी, मुझे वहाँ शिवानी मिल गई। उस पर भी मेरी नज़र ऐसे पड़ी कि वो घर अकेले जाती थी और एक दो बार मैंने देखा कि लड़के उस पर ऐसे ही ताना कस रहे थे। अब मैं तो खुद ऐसा दिखता था कि रोडवेज़ की बसों में मुझे छेड़ दिया जाता था, पर फिर भी लड़की के साथ कोई लड़का चला हो ना तो छेड़ा खानी थोड़ी कम हो ही जाती है कि भाई लड़के लड़की की इज्जत करें ना करें, इस फैक्ट की इज्जत ज़रूर करते हैं कि इसके साथ कोई है। अब उन दिनों मुझे अच्छे से बात नहीं करनी आती थी और मैं ज़्यादा चुप रहता था, तो इसके चलते मेरी छवि बड़ी अच्छी बनी हुई थी कि बड़ा ये डीप थिंकर और मिस्टीरियस टाइप लड़का है। तो मैंने शिवानी को अप्रोच किया और मैंने कहा कि देखिए ऐसा ऐसा है और मैं आपको रोज़ घर तक छोड़ने जाना चाहता हूँ और मैं साथ ही में ये एक फूल भी लाया हूँ जो थोड़ा मुरझा गया है क्योंकि दो दिन लगे हैं मुझे हिम्मत जुटाने में आपसे बात करने के लिए। शिवानी मान गई और इसी तरह हमारा रोज़ साथ चलने का सिलसिला शुरू हुआ। अब थोड़े दिनों बाद शिवानी ने बम फोड़ा कि भाई मुझे जिस तरह के संस्कार दिए गए हैं ना, तो अगर हम अभी साथ चल रहे हैं तो अंत तक साथ चलना होगा और शादी करनी पड़ेगी। अब संस्कार तो मुझे भी दिए गए थे, पर मेरे हर संस्कार के बीच में थोड़ा स्पेस था, पर शिवानी बिल्कुल अडिग थी। मेरी आदत थी मैं हर चीज़ अपनी माँ से डिस्कस करता था। माँ काफ़ी आज़ाद ख्याल थी, तो मैंने उनसे बोला तो उन्होंने कहा कि भाई शादी लोग कंपेनियनशिप के लिए करते हैं, तो कंपेनियनशिप तो तुम वैसे भी रख सकते हो। तो मैंने कहा माँ तुमने तो दो शादियाँ करी, तुम मुझे एक करने से मना कर रही हो। तो उन्होंने कहा कि भाई तो तो ही तो देखो डबल अनुभव से बता रही हूँ। मुझे भी पॉइंट लगा, पर माँ का पॉइंट गर्लफ्रेंड के आगे फेल हो गया। अब शिवानी के पिताजी विदेश रहते थे, जब तक वो वापस आए तब तक ऑफिस रोमांस के चक्कर में हम दोनों को नौकरी से हाथ धोना पड़ा था। तो शिवानी की तो नौकरी लग गई थी और मैं फिर से फ्रीलांसर बन गया था। अब जब मैं शिवानी के घर वालों से मिलने गया तो इनके घर में मुझे हर कोई पसंद कर रहा था सिवाय इनके पिताजी के, क्योंकि वो मुझे बेरोज़गार बता रहे थे। और इसी के चलते जो मैं मन ही मन उन्हें कह रहा था शायद वो भी वो मेरे मुंह पे पढ़ पा रहे थे। समझ तो आप गए ही होंगे। तो बात टालने के लिए उन्होंने शर्त रखी कि भैया पहले नौकरी फिर छोकरी। अब मैं बाईस का गर्म खून ये सोच रहा आज तक मैंने अपने पिताजी की नहीं सुनी, अब ये मुझे बताएंगे कि मुझे करना क्या है। पर खैर प्यार इंसान को उसके आदर्शों से हिला ही देता है। तो बड़ी मशक्क़त के बाद कुछ दिनों के लिए एक नौकरी मिली और उससे भी मुझे अनफ्रेंडली कह के निकाल दिया गया। अनफ्रेंडली क्या, शिवानी ने कस्में दे दे के मेरी सिगरेट बंद करा दी थी। और आपको पता है कि अगर आप सिगरेट नहीं पीते ना तो टीम में घुलना मिलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मैंने वापस फ्रीलांस काम करना शुरू कर दिया, लेकिन हम दोनों घबरा गए क्योंकि हम दोनों को ही पता था कि शिवानी के पिताजी का रवैया फ्रीलांसर्स के प्रति सही नहीं है। तो मैंने शिवानी को कहा कि देखो हम लीगली शादी कर लेते हैं कि कल को पिताजी जोर जबरदस्ती करें तो कानूनन वो गलत पड़ जाएंगे। तो हमने बीस अप्रैल को कुछ दोस्तों के साथ पंजाबी बाग आर्य समाज में शादी कर ली। उसके बाद हमने फाइट क्लब देखी और अपने अपने घर चले गए। अब हम छुप छुप के मिला तो करते ही थे, पर घर वालों के कानों तक कहीं ना कहीं किसी अंकल, किसी पड़ोसी से खबर पहुंच ही जाती है। तो इसके चलते इनके घर में खूब टेंशन का माहौल था कि भाई लड़की हाथ से निकले जा रही है। और इसी के चलते शिवानी मुझसे भी खिंची खिंची रहती थी। अब घर वालों के ना ये थोड़े हथकंडे से होते हैं कि इतना प्रेशर बना दो कि बंदा टूट के कह दे कि भाई जो तुम कह रहे हो मैं वो कर लेती हूँ। अब मुझे मेरी चिंता सता रही थी क्योंकि मैं साल से ऊपर इसमें इन्वेस्ट कर चुका था। भाई तीन चार छः महीने की बात होती तो बंदा कहता चलो कहीं और देखते हैं। अब हालात इतने ख़राब होते जा रहे थे कि मैंने सोचा कि भाई फैसला हालात पे छोड़ने के बजाय खुद ही ले लेना चाहिए। तो तीन जून को मैं इनके घर गया, मैंने शिवानी को फ़ोन किया कि ज़रा बाहर आओ। शिवानी बाहर आई, गाड़ी में बैठी, तो मैंने कहा कि छोड़ो अब घर वापस मत जाओ। मैं सीधा अपने पिताजी के पास गया, मैंने उन्हें कहा कि देखिए आप थोड़ा अपमानित तो महसूस करेंगे, पर बात ही कुछ ऐसी थी कि मैंने अनुमति मांगने के बजाय क्षमा मांगना उचित समझा। पर क्षमा मैं दिल से मांग रहा हूं क्योंकि अगली बार मैं अगर शादी करूंगा तो आपसे अनुमति लेके ही करूंगा। तो पिताजी का सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा था, वैसे भी लॉजिकल आदमी थे। उन्होंने कहा कि भाई जो हो गया सो हो गया, अब मन मुटाव का कोई फ़ायदा नहीं। उन्होंने ये ज़रूर समझाया कि भाई अब शिवानी के घर वालों से तुम्हारा रिश्ता उम्र भर का है और कड़वाहट जितनी आ गई है उससे आगे ना बढ़े, क्योंकि भाई तू गर्म खून है, वो यहाँ आएंगे तो ऐसा कर कि ये ले थोड़े पैसे और कुछ दिन के लिए शहर से बाहर चला जा, मैं उन्हें समझा बुझा लूँगा। तो अब क्योंकि शादी हो चुकी थी तो शिवानी के पिताजी के लिए भी ये समझना थोड़ा आसान हो गया कि भाई फ्रीलांसर का मतलब अनएम्प्लॉयड नहीं होता। खैर यहाँ तक की कहानी तो बड़ी एक्शन से भरपूर थी, थोड़ी फनी भी थी, क्योंकि जो डिफ़िकल्ट डिसीजन था वो शिवानी का था। अब वैसे तो मेरी माँ एक अच्छी सास थी कि भाई आज़ाद ख्याल भी थी, शिवानी के साथ कोई रोक टोक भी नहीं करती थी। और सास ससुर तो इतने में ही अच्छे हो जाते हैं ना कि भाई जिस आज़ादी के साथ बहू पैदा हुई है उस आज़ादी में वो कोई खलल नहीं डाल रहे। पर फिर भी शादी के बाद थोड़ी बहुत खटपट तो रहती ही है। आज जब मैं मुड़ के उस समय के बारे में सोचता हूँ तो थोड़ी शर्मिंदगी भी होती है कि भाई जितनी आसानी से माँ का पॉइंट गर्लफ्रेंड के आगे फेल हो गया था, उतनी आसानी से माँ के पॉइंट वाइफ के आगे नहीं फेल हुए। खैर मैं इस मामले में लकी था कि हालात बहुत ज़्यादा बिगड़ते इससे पहले मुझे अमेरिका जाने का मौका मिल गया। पर अगर मुझे माँ बाप से अलग होने का फैसला लेना पड़ता तो क्या मैं ले पाता? और अगर मैं लेता तो क्या फिर मेरे सारे वीकेंड माँ बाप के साथ गुजरते? क्योंकि भाई लड़कियों को तो ये लग्जरी नहीं होती। लड़कियों के लिए तो हम टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि अगर वो इकलौती संतान भी हो तब भी वो माँ बाप का घर छोड़ के हमारे घर आएगी। और शायद इसी सोच के चलते लोगों को इतनी खुशी नहीं होती जब लड़कियां पैदा होती हैं, ना उन्हें इतनी खुशी होती है लड़कियों को पढ़ाने लिखाने में कि भाई आखिरकार इसने तो एक दिन घर से चले ही जाना है।